Good morning, my dear children. Welcome to your English class. Children, we have started use of has और have. हम लोग has और have का टॉपिक जो हम लोग ने स्टार्ट कर दिया है, ठीक है? We use has with has हम किसके साथ यूज करते हैं? We use has with he, she और इट. ही के साथ, शी के साथ और इट के साथ हम यूज करते हैं, ठीक है? और जहां पर ढेर सारे लोगों की बात होती है वहां पर हम क्या यूज करते हैं? हैव. जहां पर एक लोग की बात होती होगी मतलब ही, शी और इट, ध्यान रखना है, ही मतलब बॉयज के लिए, शी मतलब गर्ल के लिए और इट मतलब एनिमल्स, बर्ड्स के लिए, वहां पर हम हैज का यूज करेंगे। और जहां पर ढेर सारे लोगों की बात होती है, more than one person, more than one thing, वहां पर हम क्या यूज करेंगे? H A V E have, ठीक है? Now today we are going to start a topic of use of has or have. We will do some exercises in our workbook. Okay, let's start. First, write the date here. Today's date is 2 November 20, 2 11 20. ठीक है, write the classwork here. अब देखिए, fill in the blanks with has और हैव. याद रखना है एच ए एस हैज को हम ही, शी और इट के साथ यूज करते हैं और हैव जहां पर ढेर सारे लोगों की बात होती है, और आई और यू के साथ भी हैव. अब देखिए क्या लिखा हुआ है, S H E she dash a purse. She के साथ हम क्या यूज करेंगे? हैज की have. Yes, H A S has. She के साथ क्या यूज करते हैं? एच ए एस हैज. ठीक है, अब देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, T H E Y they dash pencils. यहाँ पर कितने लोग हैं, कितने बच्चे हैं? टू हैं, मतलब एक से ज्यादा है। और जहां पर ढेर सारे लोगों की, मतलब कि मोर देन वन, एक से ज्यादा लोगों की बात होती है, वहां पर हम क्या यूज करते हैं? Have. H A V E have, H A V E have. ठीक है, next is I T it. It dash big ears. He, she और इट के साथ हम क्या यूज करेंगे? हैज का यूज करेंगे। I T it, it हमने अभी हमने बताया था ना, एनिमल और बर्ड्स के लिए इट का यूज होता है। ठीक है, तो इट के साथ हमें क्या यूज करना है? H A S has. It के साथ हमें क्या यूज करना है? एच ए एस हैज. ठीक है, अब H E he, he dash a car. He, she और इट के साथ हम क्या यूज करते हैं? H A S has. He के साथ हम क्या यूज करेंगे? Has. He has a car, उसके पास कार है।
ठीक है? वी डैश आ कप अब यहाँ पर देखिए कितने में है? वन टू थ्री यहाँ पर थ्री किड्स बने हुए हैं। ठीक है? जब ढेर सारे लोग हैं तो वहाँ पर हम क्या यूज़ करेंगे? H A V have we have a cup has और हैव का यूज़ हम वहीं पर करते हैं जब हम अपने पास किसी चीज़ होने की बात करते हैं। जैसे मेरे पास बुक है I have a book उनके पास ग्लास है दे हैव अ ग्लास ठीक है? ढेर सारे लोगों की बात होती है तो वहाँ पर भी हम हैव का यूज़ करेंगे। और अगर ही शी और इट की बात होती है तो वहाँ पर हम हैज़ का यूज़ करेंगे। ठीक है? अब देखिए लास्ट है। I dash many toys I dash many toys I के साथ हम क्या यूज़ करेंगे? आई के साथ ऑलवेज हमें ध्यान रखना है। आई और यू के साथ H A V E have का यूज़ करना है। ठीक है? चलिए फिर से स्टार्ट करते हैं। She has a purse she के साथ हमने क्या यूज़ किया है? एच ए एस हैज़ का यूज़ किया है। उसके मतलब शी मतलब ये जो आंटी खड़ी है, उनके पास क्या है? पर्स है। तो कोई चीज़ हमारे पास जो होती है या उनके पास होती है, उसके लिए हम लोग हैज़ और हैव का यूज़ करते हैं। ठीक है? She has a purse they have pencils दो लोग हैं यहाँ पर। मतलब एक से ज़्यादा लोग हैं तो वहाँ पर हम क्या यूज़ करेंगे? Have H A V have they have pencils ठीक है? अब क्या है? इट हैज़ बिग ईयर्स अब इट मतलब ये देखिए एनिमल है एलिफेंट है। तो एलिफेंट के पास बिग ईयर एलिफेंट के जो कान होते हैं बड़े बड़े होते हैं तो उसके लिए हमने क्या यूज़ किया? Has it has big ears he dash car he dash a car he है, उसके पास कार है तो ही है, इसलिए हमने यहाँ पर हैज़ का यूज़ किया है। ठीक है? We dash a cup we है, ठीक है, ढेर सारे हैं, इसलिए हमने यहाँ पर हैव का यूज़ किया है। और लास्ट में क्या है? I have many toys मेरे पास ढेर सारे टॉयज है आई के साथ और यू के साथ ऑलवेज हैव का यूज़ होता है। ठीक है? I hope all of you have understood do it in your workbook with page number 31. Okay children, thank you. Have a good day. Take care. Bye bye.